नमस्कार सभी को, Aditi ki Pathshala पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम चर्चाएँ करेंगे व्हेन पीपल रिबेल, यानी लोगों ने विद्रोह कब किया। विद्रोह से तात्पर्य लोगों ने अंग्रेजों के खिलाफ ओपन रिवॉल्यूशन कब किया, खुले रूप से उनका विरोध करना कब शुरू किया। खुले रूप से विरोध का तात्पर्य है कि भारत में अंग्रेजों ने ऐसी पॉलिसीज़ को जन्म दिया, ऐसी पॉलिसी बनाई, ऐसे रूल एंड रेगुलेशन को बनाया कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमा सकें। ऐसा उनका एक ट्रेडिशनल पॉलिसीज़ थी। उन्होंने ऐसे पॉलिसीज़ को बनाया कि भारतीय उद्योग धंधे नष्ट हो जाएं, किसानों से ज़्यादा से ज़्यादा कर लिया जाए, जो राजा हैं, किंग हैं, उनको समाप्त कर दिया जाए, जो लैंडलॉर्ड हैं उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा प्रेशराइज किया जाए कि वो ज़्यादा कंपनी को टैक्स दें ताकि कंपनी और अधिक अपनी शक्ति का विस्तार कर सके। ये सबसे बड़ा कारण था इस रिवॉल्ट का। सबसे बड़ा रीज़न था कि सारे वर्ग अंग्रेज़ों से प्रताड़ित थे, जिसके कारण लोग अंग्रेज़ों का खुले तौर पे विरोध कर रहे थे। दूसरा जो सबसे बड़ा कारण है इसका, पॉलिसीज़। उन्होंने ऐसी नीतियां बनाई थी कि उन नीतियों का प्रभाव हर वर्ग पर पड़ा। हर वर्ग पर, चाहे वो किसान हो, चाहे वो राजा हो, किसान हो, चाहे वो काश्तकार हो, चाहे वो ज़मींदार हो, चाहे वो ट्राइबल यानी जंगली व्यक्ति हो, चाहे वो सोल्जर हो, चाहे वो शॉपकीपर हो, जो भी चीज़ें हो, चाहे वो आर्टिशियन हो, चाहे वो क्राफ्टमैन हो, उन सभी के इंटरेस्ट और उन सभी के सेंटिमेंट को बहुत ज़्यादा प्रभावित किया गया, जो सबसे बड़ा कारण बना इस रिवॉल्ट का। ठीक, एक एक स्टेप हम पढ़ेंगे। पॉलिसीज़ के बारे में लोग बता दिया। नवाब्स लॉस्ट देयर पावर, जो नवाब थे मिड नाइट एटीन सेंचुरी में, जो राजा थे, नवाब थे, उन्होंने अपने पावर को धीरे धीरे खो दिया। अंग्रेजों ने ऐसी पॉलिसीज़ को बनाई कि उनका जो सेंटिमेंट था, उनका जो फ्रीडम था, उनके जो कोर्ट्स थे, उनके जो आर्म फोर्सेस थे, उनकी जो रेवेन्यू थी, वो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप उनके हाथों से चली गई। कई रूलिंग फैमिली जो है वो नेगोशिएशन की जाने लगी, कंपनी के प्रोजेक्ट और उसके इंटरेस्ट में पार्टिसिपेट की गई। जैसे रानी लक्ष्मीबाई झांसी जो थी, उन्हों उन्होंने कंपनी के पॉलिसीज़ को अडॉप्ट नहीं किया तो कंपनी ने उनके राज्य को हड़पने की कोशिश की। नाना साहब जो थे, जो एक एडॉप्टेड सन थे, पेशवा बाजीराव थे, जो अपने पिता के द्वारा गोद लिए गए थे, तो ये कॉन्फिडेंस और सुप्रीमेटरी मिलिट्री पावर के तहत उनके राज्य को उनसे छीन लिया गया। अवध जो था वो लास्ट टेरिटरी थी जिसे 1801 में अनेक्स्ड किया गया सब्सटेंसरी अलायंस के तहत कि अवध पे वहाँ का जो गवर्नर जनरल डलहौजी था उसने उस टेरिटरी को मिस गवर्नमेंट का संज्ञा दिया, मतलब उस टेरिटरी में सरकार अच्छे से नहीं चल रही है, जिसके कारण हमें उस टेरिटरी को अपने अधीन करना पड़ रहा है, ऐसी बात उसने कही और उसने उस टेरिटरी को अपने अधीन कर लिया।
कंपनी जो थी वो प्लान बनाती थी कि किस तरह मुगल डायनेस्टी को ख़त्म किया जाए। मुगल डायनेस्टी में उस समय जो थे वो कॉइन मेंशन थे, यानी मुगल डायनेस्टी के नाम पर सिक्के चलाए जाते थे। 1849 में जो गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी था कि बहादुर शाह जफर जब उसकी डेथ हो गई तो वह उसने रेड फोर्ट पर 1856 में कब्जा कर लिया और यह डिसाइड कर दिया कि जो बहादुर शाह जफर है वो लास्ट मुगल एम्परर है। और लॉर्ड कैनिंग ने यह डिसाइड किया कि इसके बाद जो किंग होगा वह अंग्रेजों का किंग होगा, मतलब अंग्रेजी डायनेस्टी की हुकूमत इस पे चलेगी। यहाँ पर अब मुगल डायनेस्टी को पूरी तरह समाप्त कर दिया गया। पीजेंट और सिपाहियों में क्या असंतोष था कि जो देश के आसपास के हिस्से थे, चाहे वो ज़मींदार हों, वो बहुत ज़्यादा टैक्स पे करते थे, बहुत ज़्यादा रेवेन्यू पे करते थे और मनी लैंडर या फिर जो भी टैक्स होता था उनसे मनी लैंडर से उधार लेते थे, लोन लेते थे और धीरे धीरे वो मनी लैंडर उनकी ज़मीनों को हड़प लेता था। तो इंडियन जो सिपाही थे वो कंपनी में जो काम करते थे उनमें भी असंतोष था, क्योंकि उन्हें वेतन कम दिया जाता था, अलाउंस नहीं दिया जाता था, कोई नई रूल एंड रेगुलेशन के तहत कोई वायलेंस, कोई नया रिक्रूटमेंट नहीं किया जाता था, उन्हें हमेशा परेशान किया जाता था। उनकी धार्मिक मान्यताओं को जो रिलीजन्स बिलीफ थी, सेंसिबिलिटी थी, उसे हमेशा वायलेंस किया जाता था, उसे हमेशा डिस्टर्ब किया जाता था। हमारे देश में उस समय समुद्र के ऊपर क्रॉस करना भी धर्म और जात के खिलाफ था। तो 1824 में सिपाहियों को बर्मा भेजा गया समुद्र के रास्ते। बहुत से सिपाहियों ने इनकार किया तो उन्हें पनिशमेंट दिया गया, उन्हें मार दिया गया। 1856 में कंपनी ने एक लॉ पास किया, एक नियम बनाया कि हर पर्सन जो कंपनी में काम करेगा वह कंपनी की ओवरसी यानी समुद्र में जाने की शर्त को स्वीकार करेगा, तभी उसे भर्ती दी जाएगी। यह नियम 1856 में बनाया गया। सिपाहियों ने भी इसका रिएक्शन किया। कई जो किसान थे, कई जो सिपाही थे, वो किसान बन गए और अपने फैमिली के साथ गांव में रहने लगे। तो सिपाहियों में इस बात को लेकर भी बहुत ज़्यादा क्रोध था, बहुत ज़्यादा गुस्सा था। ठीक है, वीडियो कैसा लगा आपको बताइएगा ज़रूर। वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने कमेंट्स हमें, वीडियो अच्छा ना लगा हो तो डिसलाइक करिएगा। और छोटे-छोटे वीडियोस आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप छोटी-छोटी चीज़ों को 1857 रिवॉल्ट को पढ़िएगा। बहुत ही चैप्टर है 6 7 8 में, और इसको पढ़ने के बाद आप कोशिश करिएगा इसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का। जो भी चीज़ें ना समझ में आए उसे आप बताइएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।